जहिन दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग सिखने वाले हैं भिन्नों का जोड, भिन्नों का घटाओ, भिन्नों का गुणा और भिन्नों का भाग यानि कि इसी वीडियो में हम लोग भिन्नों का जोड, घटाओ, गुणा, भाग ये चारों चीजें सिख जाएंगे इस वीडियो को आप सूरू सुलेकर अंतीम तक एकदम ध्यान से देखिएगा और रफ कलम से लिख भी लेना और आप प्रैक्टिस करना चलो देखते हैं जिसे मालो दोस्तों यहाँ पे चार बट्टे पांच है और इसमें जोड़ना है तीन बट्टा साथ अब दोस्तों आपको दोचना पता है कि अगर दोनों का जो हर है अगर अलग लग रहता है तो क्या करते हैं कि चार बट्टे पांच लिखेंगे और यह वाला पलस में तीन बट्टा साथ लिखेंगे यानि कि हमने अब भी केवल इसको लिखा है और इधर गुणा कची लगाएंगे और इधर भी गुणा कची लगाएंगे तो इसमें क्या करते हैं कि इस वाले साथ से उपर नीचे गुणा कराएंगे देखो यानि कि ये वाला साथ से हमने इसमें गुणा कर दिया और इसमें ये वाला पांच से करेंगे यानि कि हमने इन दोनों का केवल हर चुराया है जब इसमें गुणा कराना हुआ तो इससे करा दिया इसमें गुड़ा करना हुआ तो इससे करा दिया यानि कि इसमें कराएंगे पांच से इसमें कराएंगे साथ से अब देखो यहाँ पर गुड़ा करते हैं यानि कि पहाडा पढ़ते हैं साथ का पहाडा पढ़ेंगे चार बार तो साथ चोग को अठाईस बट्टे में 7 पच्चे 35 ये पलस 3 पच्चे 15 और बट्टे में 7 पच्चे 35 अब देखो बच्चों जैसे ही दोनों का हर बराबर हो गया तो क्या करते हैं कि दोनों का हर केवल एक ठो लिखते हैं यानि कि दोनों का हर केवल एक ठो लिखेंगे और उपर वाला शेम टू सेम लिखेंगे यानि कि 28 पलस 15 जब 28 में 15 जोड़ेंगे तो कितनी बजाएगी 43 कितनी बजाएगी 43 यानि कि 43 और बट्टा मुझे 35 उसको लिख लेंगे तो यह आपका होगे बच्चों भिन्नो का जोड़ यानि कि बच्चों इसका सिस्टम ये होता है कि माले जीए अगर 5 बट्टा 7 होता और 3 बट्टा 7 होता तो यहाँ पे दोनों का जो हर है नीचे वाला ये बराबर है तो इसमें क्या है बच्चों कि इन दोनों का जो नीचे वाला हर है बराबर है जब हर बराबर होता है तो केवल एक ठो लिखते हैं और उपर वाला same to same लिख करके और 5, 3, 8 बटे 7 करते हैं ये कब करते हैं ऐसा जब दोनों का हर बराबर होता है लेकिन जब बराबर नहीं होता है तो हम लोग बराबर करते हैं अब बराबर करने का नियम है कि आप इसका गुणा इसमें करा देंगे और इसका गुणा इसमें करा देंगे जैसे हमने किया देखिए दोनों का हर बराबर हो गया जब बराबर हो जाएगा तो एक टो लिखेंगे और उपर वाला सेम टो सेम लिखेंगे जोड करके उबटे ल लिखना है और गुणा कर में इसमें करेंगे तो 5 cardi5 ऑला 7 हो इधर करेंगे तो शात्त बट्टे सात देखो 54- बट्टा में 5 सत्य 35, माइनस में 3 सत्य 21, बट्टा में 7 पच्चे 35, अब यहां देखो आप कि दोनों का जो हर है नीची वाला बराबर हो गया, तो 1 लिखेंगे और उपर 40 माइनस 21 लिखेंगे, यानि कि अब यहां पर घटाएंगे, माइनस तो घटाएंगे, अगर पलस हो तो जोड़ लेते, तो 40 में 21 बचेगा और बट्टे में 35, तो यह आपका बच्चों एंसर, गुणा में क्या करते हैं न बच्चों, गुणा प्रवदा, ऐसे, नीचे, 4 का पहड़ा 5 में, 4 पच्चे 20, यह गुणा हो गया आपका, अब देखते हैं भाग कैसा करते हैं, भाग क्या करते हैं बच्चों, जो ऊपर है, जो पहला वाला संख्या है, उसको कुछ भी नहीं करेंगे, यानि कि जो चार बट्टे पास था, इ इसको करेंगे, गुणा कचीन, और इधर वाले को पलट देंगे, यानि कि 10 उपर चल जाएगा, और 2 नीचे आ जाएगा, तो आप पहड़ा पढ़ेंगे, उपर का उपर और नीचे का नीचे, तो 10 को 40, यानि कि 4 दहा में 40, और बट्टे में 5 दूनी 10, अब दोस्तों, कैसे भिन का भाग करते हैं, बच्चों, उमेद करता हूं कि अब आपको भिनों का जोड, घटाओ, गुणा और भाग आ गया है, अगर आई हो, तो इस वेडियो को प्लेज लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब किजिए, मिलते हैं किसी और वेडियो में, तब तनमस्कार, जाहिंद,